तो जहां हम बात करेंगे फैशन, ब्यूटी, लाइफसाल, आर्टन क्राफ्ट एंड मोर अबाउट रिव्यू हॉल्स की तो गाइस तूडेज वीडियो इस ओल अबाउट रिव्यू हॉल्स और डबल बैट शीट विच पर्चेस फॉम सिम्सिम अप्लिकेशन जैसे कि समर सभी रनिंग में हैं इस ताइम कॉटन की बैट शीट की कितनी रिक्वार्मेंट होती है यह तो हर एक ग्रहनी एंड हाउस वाइफ को पता ही होगा दोस्तों इसलिए आज में लेके आई हूँ रिव्यू हॉल और बैट शीट जो की कॉटन की बैट शीट है कुछ लेस कॉटन की है सबसे पहले मैं बता दू सिम्सिम क्या है सिम्सिम एक अप्लिकेशन है जहां से आप मैं प्रोडेक्ट वूमन प्रोडेक्ट हो में अशेंच फर्स्ट जो बैट शीट है वो है यलो इन कलर और इसमें जो है ना ब्राउन कलर का प्रिंट भी है देख सकते हैं और यह प्यूर कॉटन की बैट शीट है इसका प्रिंट इन पैटन बहुत जड़ अच्छा है इस तरीके के ब्राइट कलर ना काफी अच्छे लगते है इसके साथ मिले हैं दो पिलो कवर इनका प्राइज इसके साथ में मैं मैं जितनी ब्राइज ना मैंने प्रशेश की है वह थोड़ी एक्स्टा होती है एक क्यूइन साइज होता हुँ थोड़ा छोटा होता है और पर से कॉटन का थोड़ा सा यह रहता है कि आफ्टर वाश उसका कलर आउट ना हो इसलिए मैं पर चाहिस करते बिल्कुल स्लाइट से कलर आउट हुआ बहुत ज़्यादा कलर नहीं किया तो इस बारी अलिगेंट एंड ब्यूटिफल बैट शेट लग रही है यलो इन कलर यह है जापरी प्रिंट कुछ जापरी प्रिंट है और चोड़ा चोड़ा इसका जो बाडर है ना जिसमें ब्रा बैट शेट को बिचा सकते हैं नेक्स जो है अगीन है डबल बैट शेट इसका जो प्रिंट है ना सीडियसली मुझे बहुत ज़्यादा प्यारा लगा एंड अभी आप देखेगा बिचने के बादे कितना ब्यूटिफुल लगने वाला है यह ना अलिफेंट में है पूरी बैट शेट में अगें डाक कलर है ब्लू और इंज यलो इसमें काफी सारे कलर मिक्स और मैच किये गए हैं जो कि इसके खूपसरती को और ज्यादा बढ़ाता है एंड जब मैंने विशाइगी ना सीडियसली बहुत ज़्यादा अच्छी लग रहे थी हां लेकिन आफ्टर इसका जो है थोड़ा बहुत कलर क्या फॉद्ट लगे गया लेकिन फंस्त वाश में यह इसको दो-्तीन बार वाश कर चुकी हूं इसके साथ मिले हैं यह दो पीलो कबर इसमें भी यह आप कोई अलेपन्ट प्रेंट मिलेगा अगें यह डबल बैड शीट अगर आपके घर में इस पेसली गैस आते हैं या कोई फंक्शन है और केजन है उस तैम पे अगर आप इस बैड शीट को पिशाएंगे ना तो डैफिनेटली बहुत ज़्यादा सुन्दर लगने वाली है यह सो एक बार फिर से आप देख सकते हैं जैपुरी प्रिंट में यह बैड शीट एंड कितने जादा ब्यूटिफुल लग रही है मैंने इसको वाइट क्लेर के मैं क्रेम कुशन कवर के साथ जो है पेर अप किया है जिसके साथ ही काफी अच्छा मिक्सन मैस दे रही है सो इसका प बहुत जादा ट्रेंड में चल रही है मिसो आप सी एमर्जान फ्लिप कार्ट मैंने काफी सारी अप्लिकेशन पे जब भी मैं बैट शीट सर्च आउट करती हो ना तो सबसे उपर यह वाली बैट शीट आती है आइधिंग टेंडिंग में चल रही है और इसका कलर प्रेंट कोगा बट इस से ब्लाक नी कहेंगे थोड़ा सा ग्रे कलर है एंड उसमें यह फ्लार बने हुए है जैलो प्ल्यू एंड रेड कलर के और गाइस सीरियस्ली बैट शीट ना बहुत जादा प्यारी है बहुत जादा खुबसूरत है दो पीलो कबर मिल जाएंगे डबल बैट चलिए देखते हैं बिचाने के वाद ही कैसी लगने वाली है जैसा कि मैंने बताया यह है ट्रेंडिंग में चो चल रही है बैड शीट एंड आप देख सकते हैं पिछने के बाद एक इतने जादा सुन्दर लग रही है काफी मतलब प्राइट सस्का कलर है घर में बच्चे ह है जैसे की राखी आने वाली है तो उस तैवार पे भी आप इसको ना अपने बेडरूम में बिचा सकते हैं यह को साइड लुक एंड इसको मैंने प्रेंट किया है यह लो कर लग कलर के माक्रेम कुशन कवर के साथ जो की और ब्यूटिफुल लग रही है इसमें नेक्स्ट इसमें सांटर पे मोर्ग बनावा है जो कि पिकॉक जो कि अगेन बहुत ज़्यादा ब्यूटिफुल लग रहा है तो अभी मैं इसके बारे में क्या ही बताऊं यह बिचेगी तो बिचने के बाद बताती हूं मैं कैसे लगने वाली है और इसका जो कलर है बिल्कुल भी आउ इसको मैंने प्यारप किया है जिसमें और भी ज्यादा ब्यूटिफुल लग रहा है पीच में दो बड़े-बड़े आपको पिकॉक मिलेंगे और साइड में पिंक कलर में आपको छोटे-छोटे पिकॉक मिलेंगे जो कि यह प्रिंटन पाटन है ना मुझे बहुत ज्यादा पसंद आया परसनली सो यह भी बहुत ज्यादा ब्यूटिफुल बैट शीट है इस पेसली तब अगर जब आपकी घर में गैस आने वाले हैं या कोई फैस्तिवल है तो आप टैफिनेटली से भी चा सकते हैं नेक्स्ट बैट शीट है ग्लेज कॉटन यार नोट प्यॉरली क प्रिंट अब जो ना फाइफ टू टैंट वाश कर चुकी हूं उसके बावजूर्ट जो पी चमक है यह इसकी ब्राइटनेस कह सकते हैं अभी तक वैसी ही वैसी है बहुत ब्यूटिफुल यह लगती है चादर बिचाने के बाद हलाग कि जब मुझे रसीव हुई तो मुझ बिचने के बाद यह बैट शिट कितने ज्यादा ब्यूटिफुल लग रही है और इस बैट सिट को विछाने के बाद ना मेरे चो पैटरूम का लुक है आप देख सकते हैं कंप्लेटली चेंज हो चुका है मेरे पैटरूम का लुक का फी ब्राइट कलर की बैट शिट है इसमें मिक्की माउस बने हुए है नीचे से ऐसे देखने में तो पता नहीं लगेगा पिछाने के बाद देखेंगे इसको अगर आपकी घर में छोटे चोटे बच्चे हैं तो डैफिनेटली उनको यह बैट शिक पसंद आने वाली है क्योंकि बच्चे को अच्छा लगता ह हो लाइक मिक्की माउस हो या कुछ कार्टून से बने हो कुछ अलग सा बना हो मोटू पत्नू बने हो तो उनको काफी जादा पसंद आते हैं अगें इसमें मिले हैं दो पिलो का बड़ तो यह भी जो है ग्लेस कॉटन की ही है इट इस ऑलसो वरी प्यूटिफुल अट्रेक् अगर आपके घर में बच्चेन उनको पसंद आने वाली है क्योंकि उम्भी के माउस देखके ना वैसे बहुत ज़्यादा खुश होते हैं कि ग्लेस कॉटन में है सो इसका कलर आउट नहीं होगा सो यही था मेरा आज का कलेक्शन बैट शीट का होप सभी को पसंद आया होग अगर आपको पसंद आता है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और ऐसे ही न्यू न्यू अपडेट के लिए बने रहेएगा मेरे साथ क्योंकि मैं जल्दी ही लेके आनी वाली हूं और कफी सारे रिव्यू हॉल डिफरेंट डिफरेंट इस प्रोड़क्त के चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक के लिए बाबाए टेक केर